Bollywood industry दुनिया में सबसे बड़ी इंडस्ट्री मानी जाती है, जहां पर लाखों लोगों का पेट इंडस्ट्री से ही चलता है। लेकिन Bollywood जितना अच्छा है उतना ही बुरा भी है, क्योंकि Bollywood industry में इतने सारे affairs, extramarital affairs होते हैं जिनमें बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी बर्बाद हो जाती है। और एक ऐसा ही नाम है सलमान खान का, जो इन सभी चीज़ों में एक नहीं बल्कि कई सारी Bollywood अभिनेत्रियों की ज़िंदगी बर्बाद कर चुके हैं, जिनके प्यार में हमारे Bollywood में बहुत सारी हीरोइन ऐसी हैं जो जाने अनजाने में बहुत सारी गलतियां कर बैठी हैं। ऐसे में आज हमारी इस वीडियो में हम आपको सलमान खान की उन्हीं अय्याशियों के बारे में बताएंगे जिनमें ना सिर्फ कैटरीना कैफ बल्कि कई और अभिनेत्रियों की ज़िंदगी बर्बाद हो चुकी है। दोस्तों, Bollywood के भाईजान यानी कि सलमान खान के गुस्सैल स्वभाव से तो हर कोई वाकिफ है, जहां आप उनके बारे में यह भी जानते होंगे कि सलमान खान इंडस्ट्री के इकलौते ऐसे कलाकार हैं जो करीब 30 सालों से इंडस्ट्री पर राज कर रहे हैं और उन्होंने ना सिर्फ कई बेहतरीन कलाकारों की ज़िंदगी संवारी है बल्कि कई ऐसे नामी कलाकार भी हैं जिनका करियर उन्होंने डुबो दिया, जिन्होंने नब्बे के दशक में खूब नाम कमाया था। हालांकि सलमान खान से जुड़ा विवाद हमेशा Bollywood के गलियारों में चर्चाओं का हिस्सा बना रहा, जिसमें ऐश्वर्या राय से लेकर कैटरीना कैफ तक के नाम शामिल हैं, जिसमें आप ऐश्वर्या राय और सलमान खान के लव अफेयर से तो वाकिफ होंगे ही, जिसका अंत कितना बुरा हुआ था। लेकिन दूसरी तरफ सलमान खान और कैटरीना कैफ के रिश्ते भी खूब सुर्खियों में रहे थे और ऐसा ही कुछ हुआ कैटरीना कैफ के साथ। जी हाँ दोस्तों, जब कैटरीना कैफ ने Bollywood industry में अपना पहला कदम रखा था तब Bollywood industry के भाईजान यानी कि सलमान खान चिकनी और खूबसूरत लड़की की तलाश में थे और इसीलिए Bollywood industry में काम पाने के लिए कैटरीना कैफ ने सलमान खान के लिए हर एक वो काम किया जो कि एक पत्नी अपने पति के लिए करती है। आपको बता दें कि सलमान खान और कैटरीना कैफ के बीच अफेयर की खबरें आग की तरह फैल गई थी। इतना ही नहीं, इन दोनों के अफेयर्स के दौरान ही कैटरीना कैफ को अबॉर्शन करवाते हुए स्पॉट किया गया था और इसे साफ जाहिर हो रहा था कि कैटरीना कैफ प्रेग्नेंट थी, जिसके चलते लोगों ने कहा कि वो बच्चा सलमान खान का ही था। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कैटरीना कैफ Bollywood industry के दिग्गज अभिनेता रणबीर कपूर के साथ भी रिलेशनशिप में रही थी, जिस वजह से कुछ लोग कैटरीना कैफ की इस प्रेगनेंसी की वजह रणबीर कपूर को भी मान रहे थे। लेकिन हैरानी की बात तो तब हुई जब कैटरीना कैफ को अबॉर्शन कराने वाले हॉस्पिटल में तीन से चार बार स्पॉट किया गया और सूत्रों के अनुसार जब मीडिया ने वहां के डॉक्टरों से पूछताछ की तो यह बात सामने आई कैटरीना कैफ यहां अबॉर्शन करवाने आई थी। यह बात कितनी सच्ची है और कितनी झूठ, इस बात का खुलासा तो खुद कैटरीना कैफ कर सकती हैं। आपको लगता है यह बात कितनी सच्ची है कितनी झूठ, इस बात का जवाब हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। तो दोस्तों, आप क्या कहना चाहोगे सलमान खान की इन हरकतों के बारे में?
आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।